पिछले 2.5 साल से पूरी दुनिया करोना से जूज रही है हम दिल्ली वालों ने भी करोना का डट के मुकाबला किया अब करोना की स्थिती काफी कंट्रोल में आ गई है करोना के मामले भी काफी कम हो गए है जितने मामले आ रहे हैं वो भी सीरियस नहीं है एक आद को छोड़ते हैं तो बहुत कम सीरियस मामले आ रहे हैं जितने मामले आ रहे हैं मोसली घर पे ठीक हो जा रहे हैं उनको अस्पताल जाने की भी जरूरत नहीं पड़ रही है करोना से होने वाली जो मौतें थी पहले वो भी लगबग अब ना के बराबर है लेकिन बिमारी तो ये खराब है बहुत गंदी बिमारी है और किसी को भी ना हो ये बिमारी ऐसी हमारी कामना है ऐसी हमारी कोशिश रहती है तो इसके वैक्सिनेशन को लेके दिल्ली सरकार समय समय पे उचित कदम उठाती रही है हमने सबके लिए वैक्सिन फ्री किया किंदर सरकार का इसमें बहुत सहयोग मिला आज मैं आप सब लोगों से अपील करने के लिए आया हूं कि जो प्रिकॉशन डोज है जो पहली और सेकंड डोज के बाद लगती है उसको प्रिकॉशन डोज कहते हैं जो precaution dose है जिन जिन लोगों नहीं लगवाई वो सब लोग precaution dose लगवा लें दिल्ले में भी बहुत कम लोगों ने precaution dose लगवाई है यह precaution dose भी हम लोगों ने free की हुई है जैसे पहली dose free थी, second dose free थी ऐसी यह precaution dose भी बिल्कुल free है तो आपको पैसा बिल्कुल देने की ज़रूरत नहीं आपको बस थोड़ा सा समय निकालके आपको precaution dose लगवाने के लिए जाना है तो वो सब लोग जिन लोगों को second dose लगवाए हुए 6 महीने से ज़्यादा हो गए है वो precaution dose लगवा सकते हैं 18 साल से उपर की उम्र के लोग अब हमने कई महला क्लिनिक्स में भी vaccination की सुविधा कर दिये तो आपके परोस में जो महला क्लिनिक है वहाँ पर अगर precaution dose लग रही है तो वहाँ जाके लगवा सकते हैं नहीं तो जो सरकारी vaccination सेंटर है वहाँ लगवा सकते हैं जिन्होंने second dose अभी तक नहीं लगवाई हैं वो please second dose लगवा लें अपनी सेहत का ख्याल रखें हम नहीं चाहते कि आपको किसी भी तरह का की तकलीफ हो और खास तोर से मैं अपील करना चाहूंगा सभी senior citizens से बुजर्ग लोग जो हैं उनको अगर हो जाए उनको बुजर्गों को और कई तरह की बिमारिया रहती हैं ब्लड प्रेशर की डाइबिटीज की बुढ़ापे की और कई बिमारिया रहती हैं उनके साथ जब अगर करोना हो जाए तो वो कई बार घातक साबित हो जाता है तो इसलिए मैं सभी senior citizens से अपील करना चाहूंगा कि अगर आपने second dose या precaution नहीं लगवाई तो ज़रूर लगवा ले हम अ हमारी यतने healthcare workers हैं जो डूसरों का ख्याल रख रहे हैं का या जो दूसरों के लिए काम में कांकर करने हैं वेट्सोर की सेहत के लिए अस्प determine का कांकर रहे है a healthcare बेंजी में ब्लाइए डोस लगवाले हैं जितने हमारे फ्रंट लाइन वरकर्स हैं जैसे सिविल डेफेंस वालेंटेज हैं पुलिस वाले हैं जो जो और दूसरे करमचारी हैं जो पूरा दिन पब्लिक डीलिंग का गाम करते हैं उन से भी निवेदन हैं कि आप अपने आपको सुरक्षित रखें हम चाहते हैं कि आप सरक्षित रहें और वो भी प्रिकॉशन डोस जरूर जलते हैं